नमोनारायन, जय महाकाल, जय माबगला मुखी, सभी मेरे दर्शकों का बहुत-बहुत स्वागत है, आसर करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, आपकी अध्यात्मिक उन्नती आगे बढ़ रही होगी, आज का मेरा वीडियो प्रभू स्रीराम चंद्र जी के सेवक, दिल के करीब, कल्यों के चिरन जीवी देवता, पवन पुत्र हनुमान जी के बारे में है, मेरा आज का वीडियो उन सभी लोगों के लिए है, जो सिद्धियां चाहते हैं, जो आर्थिक संकट से गुजर रहे हैं, जो लोगों के मन में कुछ अभिलासा है, कि मेरा ये काम बन जाए, और जब भी बजरंग बली का नाम आता है, तो बहुत इसमें डिवेट चलता है, कि महिलाएं पूजा कर सकती हैं, महिलाएं नहीं कर सकती हैं, मैं आपको एक चीज बता दूँ, कि महिला हूँ, चाहे जैंड्स हूँ, बजरंग बली सबको समान भाव से देखते हैं, बट आपको एक चीज करनी है कि जिस समय आप menstrual cycle अपने महावरी के समय में हो उस समय उनको avoid करें छूना बाकी आप छू सकते हैं कोई problem नहीं है आपके अंदर भाव मा का होना चाहिए एक बहन का होना चाहिए आप छू सकते हैं कोई problem नहीं है सभी के लिए भगवान समान होते हैं बट यहाँ पर जो बट सब्दा रहा है जो किंतु परंतु सब्दा रहा है लेकिन आ रहा है उसका सिर्फ और सिर्फ मतलब साप सफाई से है ऐसा नहीं है कि कोई भी इंसान चाहे वो जैंट सी क्यों ना हो मर्द ही क्यों ना हो अगर वो भी गरत काम करके वजरंग बली को छूएगा या गंदे हातों को लेके छूएगा तो वो भी पाप का हगदार होता है आज का मेरा वीडियो एक ऐसे टॉपिक के बारे में है जो महिलाओं के लिए और सभी लोगों के लिए भी काम आएगा अगर इस उपाय को महिला भी करेंगी तो उनके भी दिन बन जाएंगे यानि माताय बहनों के लिए भी ये उपाय बहुत ही कारगर है आप सभी लोगोंने सुन्दरकांड का नाम सुना होगा सुन्दरकांड भगवाद बजरंग बली को बहुत प्री है और सुन्दरकांड में भगवाद बजरंग बली के सारे कारणामे उन्होंने कितनों को मारा क्या-क्या उन्होंने कारणामे दिखाए कहां पे लंका जलाई, कब उन्होंने छलांग मारी, ये सब चीज़ों को दरसाया गया है जब भी बजरंग को लिए किया नाम आता है, तो कुछ चीज़े हमारे दिमाग में स्वता ही आ जाती हैं जैसे नमबर वन, अनुमान चाली सा, नमबर टू, बजरंग बान लेकिन आज मैं बात कर रहा हूं सुंदर कांड की, सुंदर कांड में थोड़ा सा समय लगता है लेकिन आज में आपको सुंदर कांड से लेटेड बहुत अच्छे अच्छी चीज़े बताऊंगा जिससे आप असानी से सुम्दरकानड का ये तरीका अपना कर भगवान बजरंगबली को प्रसंद कर सकते हैं जब भगवान बजरंगबली प्रसंद हो जाते हैं तो आप अपने होरोसकोप यानि कुदूल में बैठे हुए ग्रह मंगल को सही कर लेते हैं और जब आप मंगल को सही कर लेंगे तो आटोमेटिक राहू, केतू और सनीग्रे भी प्रबल हो जाते हैं, सही हो जाते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको तरीका बता रहा हूं कैसे इस सुन्दर कांड को आपको करना है। देखी सुन्दर कांड का जो पाठ होता है, वो हमेशा 11 दिन, 21 दिन, 31 दिन करना चाहिए, यानि 11, 21, 31 और 41। किसी भी निश्चित समय पर देशी घी का दीपक जला कर साथ पीपल के पत्ते और लड़ू आप प्रभू हनुआन जी के चरणों पे रख कर शुन्दर कांड का पाठ करें। फिर पीपल के पत्तों की माला बनाकर हनुआन जी के मंदिर में चड़ा दें। आप जितने दिन का भी आपने अनुस्ठान लिया है जैसे 11 दिन 21 जो भी आपकी सिद्धा है उतनी अवदि के पीपल के पत्तों की माला जैसे 11 दिन का है तो 11 की माला यानि 11 पत्तों की माला और 21 दिन का है तो 21 दिन आपके अनुसार अब देखिए यहाँ पर जो महिलाएं हैं वो आसानी से कर सकती है क्योंकि अपने मेंस्ट्वल महावारी के टाइम के अगॉर्डिंग वो दिनों को चूज कर सकती है क्योंकि यह पर समय ग्यारा और एकीज भी है इस प्रकार से आप हनवान जी को अरपित करें लेकिन एक सीज आपको ध्यान देना है कि सुन्दर कांड का जो पाठ है वो डेली चले अब आपको समझ में आ गया है कि ये काम महिलाई भी कर सकते हैं पूरुस भी कर सकते हैं अब खास करकी महिलाओं के लिए मा बहिनों के लिए देखिए एक बार आप ये उपाए मंगलवार मुखी सदा सुखी करके देखिए कैसे आप लोहे की पीतल की तांबे की कोई भी अंगूठी पहन कर हनवान जी के मंदिर जाए और उसके बाद अंगूठी निकाल कर बजरंग वली के चरणों में रख दें मन्ही मषिए उनसे ये कहें कि सेता माता मैं नहीं हूँ लेकिन मैं मुसीबत में हूँ, मैं करजे में हूँ जिस मुसीबत करजे को समस्याओं को आप ही दूर कर सकते हैं और उसके बाद स्रीवाला जी, स्री बजरंग वली जी अपने सारे काम छोड़कर आपका काम पहले करेंगे ये गारंटी है आप उस अंगूठी को मंदिर में ही छोड़ाएं तो ये दोनो जो तरीके हैं ये खास कर महिलाएं और बहनों के लिए हैं ये काम आप कर सकते हैं ठीक है अब आपको बजर्म बुली के मंदिर में अगर घुसने नहीं दिया जाता है कोई प्रॉब्लम नहीं है ये काम आप बाहर जहां तक आपको घुसने दे वहां तक आप कर सकते हैं आपका भाव सही होना चाहिए और कोशिस ये करें कि जब भी आपका ये स्टेज मैंने जो बोला है वो चल रहा हो उस समय आपको ये काम नहीं करना है और ये जब भी आप करें हमेशा मंगलवार के दिन करें एक बात आप देखेगा कि मंगलवार के दिन हमेशा प्रभू बजरंग बली के मंदिरों में ज़्यादा तर भीड़ लगती क्योंकि मंगल उनका प्री दिन है तो इस काम को आप चाहे तो सनिवार को भी कर सकते हैं क्योंकि मंगलवार और सनिवार भी बजरंग बली पूझे जाते हैं जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं वो लोग मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें जो लोग मेरे चैनल पर पुराने से हैं उन लोगों का अभी तक के प्यार के लिए बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद नमोन अरेन जै महाकाल जै मावगला मुखी